आज हम error 7, error 14, मतलब E14, E7 को हम लोग trace out करेंगे जो LP और HP और motor protector का बारे फोल्ड बताता है कैटलोग में आज इसको trace out करेंगे बन्दम आपके स्वागेते हैं, आज स्पेटर के इनुट पे काम करने आए जिसमें E6, E7 error आ रहा था तो E6, E7 error आने का बहुत सारा problem होता है, मतलब high pressure पर जा रहा है, motor protector खराब हो सकता है, condenser fine motor खराब हो सकता है, condenser block हो सकता है, condenser fine motor नहीं चालना, jam रहना, बहुत सारा रॉलम आता है, गास को चेक करना पड़ता है, बन्दम चेक करने का तरीका बता है, अगर condenser आप देख लेगए, condenser का हाला से पाराफ से स्टम है, condenser block नहीं है, तो हम लोग चेक कर रहे हैं, सबसे फर्स्टी स्टेप है, इसको त्रेस आउड करके दिखाएंगा आपको, ठी मोटरी प्रटेक्टर नहीं लगाए वा क्योंकि दूसरा है यह में आजम पर आधमी को समझ नहीं आता इसमें कि करना क्या है तो हम लोग सबसे पहले step by step condenser fine motor का पूछ करके इसका MPR करेंगे नॉर्मल ये गार देखे 1.4 ले रहा है condenser fire motor मेरा on हो गया है ठीक है ये condenser fire motor 2 है ठीक है अभी देखे इसका 2.9 थीरी पॉइंट ले रहा है मतलब वन पॉइंट से काफी double amp ये जादा ले रहा है तो नॉर्मल ये इसको आपको fine motor को भी दिखाएंगे ये थोड़ा छुएगा तो इसको हीट रहेगा इसका motor जादा और आपका sound भी रहेगा इसमें कुछ आवाज रहेगा अब ये अब ये अब ये अब आपको आपको सोग हरेंगे पहले वन कॉण को फोड़ा थोड़ा थोड़ा जैके लेक वाद को अंदर? जैके लेक यह शीकेंड वन है, इसमें आवाज सुन रहे आप इसका मेकनिकल डैमेंज हुचीका है वहां से कावाज इसको बाहरी मैंदर का साफ्ट थो जो बताए, घर्मो इस्टेट से अफ्कर वा दिया अभी फिलाल अभी इसको अनुस को सिचीवी से बंद करेंगा उसके बाद हम इसको यहां सब्सक्राइन करेंगा, सब्सक्राइन करने के वीडियो अफ्लेड अपलाड अरएड है वा असको देख सिर्थे आपको इसका चारो बोल्ल डेसमें, चारो बोल्ल कम भी यहां से रिमुफ करेंगा, इसका फाइन मोटर इक करेंगे, स्कॉन करेंगे, इसका लेडर चल जाएगा अगर काम आपको थोड़ा से वाले में, एकिन मनिया 30% तो भी अच्छा टिक्मिशन बन सकता है, खली थोड़ा सा दिमाग से और प्रोलम को समझना पड़ता है, कैसे क्या मसला है, क्या हो रहा है, क्या प्रोलम है, इसको भी हम लाइफ सट आउट करके दिखाएंगे, यह मेरा कोशिस हो रहता है, जतना वीडियो हम बना है, लाइफ बना है, ताकि अच्छा आपको समझ में आए, और काम करके आपको प्रोलम पहले प्रोलम दिखाएंगे, उसका बद प्रोलम सॉल्फ करते हैं, आपको पुरा लाइक देखेंगे, एक कंडेंसल फाइन मोटर हैं यहां अब इसका मख़ाएं अब इसका मख़ाएं खुले इसको यहां से, यह इसका टर्मिनल का कनेक्शन है, यह भी डवलू जब भी हम लोग का इनिट में ईसेवन या इफॉटी नहीं है, मताब एर साथ या चौदा आए तो हाइप रेसर से रिलेटिब जितना भी एक मेंड है, जितना भी पार्ट समको चेक करना पड़ता है, जब भी हाइप रेसर से कनेक्ट हुआ रहता है, डिवाइस से, ठीक है सब्सक्राइब काम करें कि नहीं कर गैस ओपर चार्ज होना, इसी तरह से ट्राइ फिल्टर ब्लॉक होना, मतार टोटल जिस जिस से हमारे एच्पी में जाता है, सिस्टम यहर कंडिशन उसका हुआ टोटल एटुजेड है चेक करते स्टेप आप स्टेप, इसमें आप देख तो आप जब भी टच किजेगा मोटर को तो काफी हिट रहे गागा तो आपको समझ मां जागा कि वह मेरा जो मेरा इकुमेंट है, इस मसीन को परवलोम रहा है, चंडरफाइब का उज़ा से, परवलोम है, कंडरफाइब का इसको इप्तार को में आपर बाददो, अभी इंस कर दो कि हमलों फाइनली1 इस को फिटिंग किलिएड ये इनसाल आभी आपको इसका इँपके दिखाएंगे अरिक के शर्ण का निचे जाके थर्मो इस्ट्रेस के आर्ड Defender तेस्टिंग के लिए डालते एंपेर में डालते मिटर को ठीक है इसका है इसका रोटेस्टन भी चेक कर लिए रोई देखिए नॉर्माल है वान पॉइंट है मतविन साला वेर नहीं आगा आपको थर्मस्टेड मेर भी दिखाएंगे जा चुका होगा तो यह सग्ति है रोटेस्टन साइए बार भेग रहाना है इसके अपपर काम कर रहे है इंसा अलग्यां को धर्म श्रोट करेंगे देखिए उसमें और नहीं होगा तो देखें जैसे अब तर्मस्टर देखरें इसमें को यह रहर नहीं है बट अभी कंप्रेसर मेरा ओन नहीं हुआ है अभी तंपरेशर को डॉन करेंगे और इसला कंप्रेसर ओन होगा होते साथ अगर आ गया तो मतलब प्रोब्लम सॉल्व नहीं हुआ अगर नहीं आता तो फ आफिर एक निए टॉपिक के साथ मिलेंगे अलाहाफिज अच्छा लगता है तो लाइक करें सब्सक्राइब करनें करदे चैनल को फिर इंसा लगता है तो लाइक करें मेरे चानल को मिलेंगे लाइब वीडियो जितने भी विश्म बना दिखाके प्रोब्लम सॉल्व करते आपको लाइक वीडियो हमेशा हम सो करेंगा आपको जितना भी प्रोलम हो प्रोलम को सॉल्फ करते वे इंशाला आर पीजी तरीके से सिखाते वे अच्छा लगता तो लाइक करें सब्सक्राइब करें मेरे कैनल को